Corona virus के चलते जहां मौजूदा स्थिति को देखते हुए 17 मई के बाद भी Lockdown की अवधि बढ़ाई जा रही है, जिसके नियम राज्य सरकारों द्वारा 18 मई के पहले बताए दिए जाएंगे। वहीं दूसरी ओर Lockdown 4 को लेकर सोशल मीडिया पर कई सारी बातें चल रही हैं। लोगों ने तो अपने अपने तरीके से Lockdown 4 के बाद में बढ़ाए जाने वाले Lockdown की अवधि की भी घोषणा कर दी है। जी हाँ, इंटरनेट पर कुछ ऐसी ही तस्वीरें वायरल हो रही हैं जिसमें कोरोना Lockdown में ढील देने के लिए बनाए गए रोडमैप को बड़ी तेज़ी से वायरल किया जा रहा है और इसमें ये कहा जा रहा है कि ये प्रक्रिया तीन हफ्ते तक पाँच सत्रों में की जाएगी। ये मैसेज वायरल हो रहा है कुछ इस तरह से। covid 19 प्रतिबंधों में ढील देने का रोडमैप पाँच चरणों में तय किया जाना चाहिए। ये चरण तीन हफ्ते की प्रक्रिया के आधार पर लागू होंगे और हालिया चरण इन तारीखों पर शुरू होगा। Phase one 18 मई, Phase टू 8 जून, Phase थ्री 29 जून, Phase फोर 20 जुलाई और Phase फाइव 10 अगस्त। साथ ही मैसेज में ये भी लिखा है कि अगर कोरोना संक्रमण में वृद्धि जारी रहती है तो पहले वाले प्रतिबंध फिर से लागू कर दिए जाएंगे। मैसेज को कई सारे लोगों ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर किया है। ट्विटर के साथ साथ ये मैसेज व्हाट्सएप पर भी वायरल हो रहा है। लेकिन अगर इस मैसेज की सच्चाई तक जाया जाए तो सरकार की ओर से ऐसा कोई भी रोडमैप तैयार नहीं किया गया और ना ही इस बात को लेकर कोई नोटिस जारी किया गया है। इसका मतलब यही है कि ये मैसेज जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है वो पूरी तरह से फेक है और बेवजह सोशल मीडिया पर फैलाया जा रहा है। सरकार अपने द्वारा लगाए गए Lockdown में किसी भी तरह की ढील नहीं देने वाली है और अगर देगी भी तो इसको लेकर फिलहाल कोई भी आदेश जारी नहीं किए गए हैं। सोशल मीडिया पर कोरोना को लेकर चल रही सरकार की व्यवस्थाओं को लेकर कई सारे भ्रामक मैसेज वायरल किए जा रहे हैं। इन सभी बातों पर ना जाएं और सच्चाई का पता लगाएं और कोरोना की तरह फेक न्यूज़ से भी जितना हो सके उतना दूर रहिए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.